असलाम अलेकम एवरिवन आज हम डिसकस करेंगे असेस्मेंट आफ मस्क्यूलोस्केलिटल सिस्टम को उसेस करने के लिए टू मैंन कंपोनेंट्स होते ही फिजीकल एग्जामिनेशन की नमबर वन इस इंस्पेक्शन एंड सेकंड इस पल्पेशन तो सबसे पहले आपने इंस् आप general observation करेंगे उस patient की जिसमें आप उसकी size को note करेंगे उसकी shape of joints को note करेंगे, limbs को देखेंगे, body regions को note करेंगे और अगर possible हो सके तो आप उसको ये भी note करेंगे कि वो किस तरह से strain हो रहा है, किस तरह से वो move कर रहा है और अगर वो move नहीं कर रहा तो आप उसको बोलेंगे कि वो move करें वो आपको room में walk करके दिखाए अगर वो already room में present है तो आप उसको बोलेंगे कि can you walk to the door उसके बाद आप उसको turn around, turn around करवाना है then walk back toward you, okay तो इस तरह से आपने पूरा का पूरा उसको observe करना है by using the component inspection inspection के बाद आपने systematically पूरी body को assess करना है जिसमें आप head to toe eye examination करेंगे यानि head से आपने start लेना है और toe eye पर खतम करना है यह rule है musculoskeletal system की assessment का or it can be said as from proximal to distal proximal indicate करता है head को और distal indicate करता है toe eye को okay so head में सबसे पहले आज हम assessment करेंगे किसकी head and jaw गी so यह तो हाँ गोया हमारा component number one जिसमें हमने क्या गिया inspection किया inspection के बाद हम दूसरा component use करेंगे जिसमें हम assess करेंगे किसको bones को और joints को so perform a head to toe eye evaluation of your patient bones and joints using inspection and palpation आपने inspection कर ली उसके बाद आप क्या करेंगे palpation करेंगे inspection and palpation के बाद में आप passive range of motion को check करेंगे उस range of motion को check करने से आपको यह पता चलता है कि either उसकी joints healthy है movable है या नहीं है और एक other चीज़ जो आपने remember रखनी है वो क्या है you should never force movement आपने उसको force नहीं करना movement के लिए अगर move कर रहा है तो ठीक है नहीं कर रहा तो it's okay नहीं तो आपको पता किसे चलेगा कि इसका range of motion सही है इसकी joints सही है या नहीं है तो यह तीन steps आपने याद रखने है during the assessment of musculo skeletal system inspection then palpation और उसके बाद range of motion को check करेंगे clear है तो start लेते हैं आज हम hate से start करेंगे और toy पर खतम करेंगे तो आज hate से only hate की आज हम assessment करेंगे ओके इस वीडियो में so hate and jaw सबसे पहले आपने क्या करना है इसमें inspect करना है यानि observe करना है patient के face को for any kind of swelling इसके मुँ में कोई सूजन वगेरा तो present नहीं है उसकी symmetry को देखना है कि उसकी symmetry maintained है या नहीं है symmetry अगर अच्छी है तो okay नहीं है तो आप asymmetrical लिख सकते ही okay evidence of trauma evidence of trauma का मतलब है कि क्या उसके face के उपर या उसके head के उपर किसी भी तरह के कोई trauma के निशान या evidence तो नहीं है जो आपको indicate कर रहे है कि इसको trauma हुआ है okay यह सारा कुछ आपको किस से बता चलेगा by doing a good observation और observation किसमें करेंगे आप inspection में करेंगे clear है उसके बाद mandible should be in the midline जो mandible है वो midline पर होना चाहिए ना तो right पर shift होना चाहिए और ना ही left पर shift होना चाहिए तो यहाँ पर आप ने inspection भी कर लिए उके उसके बाद आप क्या करेंगे आप उसके range of motion को evaluate करेंगे क्योंकि head को आप head में जो sutures होते हैं तो उसकी तो आप नहीं कर सकते okay clear है ना face के जो mostly bones होते हैं वो movable नहीं होते जो movable होता है वो कौन सा होता है mandibles वाले area जो होते हैं वहाँ पर जो हम use करते हैं for speaking, laughing and eating okay तो उनके बीच में कौन सी joint प्रेजेंट होती है temporomandibular joint आपने range of motion assess करना है evaluate करना है temporomandibular joint का क्योंकि face और head और jaw में simply यही present है joint जिसको आप range of motion को evaluate कर सकते हैं अब किस तरह से evaluate करेंगे यहाँ आपर देखते हैं so यह वो patient है जिसकी हम assessment करेंगे यानि evaluate करेंगे range of motion of temporomandibular joint किस तरह से करेंगे place the tips of your index finger in front of midline of each ear आपने अपनी दोनों हाथ की index finger को midline of ear यानि जहां से ear का midline है वहां के उस ear के आगे रखना है ओके उसके midline में यानि बीच में then क्या करना है ask the patient to open and close his mouth उसकी बाद आपने बोलना है उस patient को कि वो अपना मुंग खोले और बंद करें अगर पेशेंट नॉर्मल होगा तो वो अपना माउथ easily open भी करेगा close भी करेगा उसके इलावा वो अपनी जा को protect भी करेगा यानि आगेत की तरफ move करवा हैगा और retract यानि पीच्छे की तरफ भी उनको easily move करवा पाएगा without any pain और tenderness तो यह की एंडिकेट करता है कि जो पेशेंट है वो normal है उसका temporomandibular joint जो है वो normal है healthy है और वो किस तरह से आपको पता चलेगा जब वो अपना मूँ खोलेगा यानि जब वो अपना माउथ open करेगा तो आपकी जो अगर यहां पर आपको पता चलेगा तो आपको पता चलेगा so your finger should drop into a depressed area over joints as the patient mouth open clear है then अगर यहां पर हम बात करें abnormality की तो abnormality में आप आपको सुनने में आएगे कुछ अजीब sounds आपको सुनने में आएंगे अगर आपको सुनने में कुछ sounds आ रहे हैं या फिर पल्पेड करने के दुरौन आपको कुछ किलिक या फिर ऐसे कुछ अजीब sounds मिल रहे हैं जब patient अपना mouth open कर रहा है तो you have to suspect and improperly aligned जा इसका मतलब है कि जो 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 है वो improperly aligned है या तो उस area में swelling है उसकी वज़ा से ही वहाँ पर cryptus यानि mouth वो open कर रहा है और close कर रहा है उसके दोरान joints के बीच में sound produce होता है ओके या तो वो जब patient अपना mouth open या फिर close करेगा तो उसको pain होगा तो it means there is something abnormal clear है तो इस तरह से आप temporal mandibular joint को assess करेंगे उसकी range of motion को so neck को neck की assessment हम कल वाले वीडियो में discuss करेंगे okay कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो